हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के प्रधान मीडिया सलाहकार नरेश चौहान ने भारतीय जनता पार्टी पर जोरदार पलटवार किया है। नरेश चौहान ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी के नेता आपसी वर्चस्व की लड़ाई लड़ रहे हैं। कांग्रेस ने सत्ता में आने से पहले जनता से जो वादे किए थे, उन्हें चरणबद्ध तरीके से पूरा किया जा रहा है। सरकार ने पहले ही कैबिनेट में ओल्ड पेंशन स्कीम की बहाली कर दी। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी के नेता तथ्यहीन बयानबाजी करने में लगे हुए हैं। मुख्यमंत्री के प्रधान मीडिया सलाहकार नरेश चौहान ने कहा कि ओल्ड पेंशन स्कीम की मांग कर्मचारियों ने जोर शोर से उठाई। कर्मचारी चाहते थे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उन्हें ओल्ड पेंशन स्कीम के दायरे में लाएँ, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि सत्ता में आने से पहले कांग्रेस ने कर्मचारियों से वादा किया और यह बड़ा काम सत्ता में आने के बाद पूरा कर दिखाया है। उन्होंने कहा कि अन्य गारंटी पर भी कांग्रेस सरकार काम कर रही है। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को यह काम दिख नहीं रहा है। नरेश चौहान ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी के नेता इन दिनों बौखलाहट में हैं। बौखलाहट की वजह से ही लगातार नेता तथ्यहीन बयानबाजी करने में लगे हुए हैं। नरेश चौहान ने कहा कि सरकार ने हर मोर्चे पर खुद को साबित कर दिखाया है। ऐसे में विपक्ष में बैठी भाजपा काफी परेशान नजर आ रही है। यही वजह है कि उनके नेता तथ्यहीन बयानबाजी करने में जुटे हुए हैं। बता दें कि बीजेपी प्रवक्ता महेंद्र धर्माणी ने कांग्रेस सरकार पर गारंटी पूरा न कर पाने को लेकर सरकार पर निशाना साधा था।
गलत फहमी है नेताओं को भी, आप लोगों को भी इस पे काम हो रहा था, पिछले कई महीनों से इस पे काम हो रहा था। इसकी मंशा साफ थी, मुख्यमंत्री जी ने बजट में ये चीज़ बता दी थी कि हम किस प्रकार से ई टैक्सीज, ई बसेस को भी प्रोत्साहित कर रहे हैं और बेरोजगार युवाओं के साथ इसको जोड़ के कि आप अभी देखिए आपने 500 बच्चों को शुरुआत कर रहे हैं कि वो टैक्सी खरीदेंगे, लोन लेंगे, 50% सब्सिडी मिलेगी, उसकी वो गाड़ी खुद चला के उसको जो है सरकार के साथ हायर करेंगे मिनिमम तीन साल के लिए, जिससे उसकी एक मिनिमम आय जो है सुनिश्चित हो जाएगी। तो ये भाजपा किस तरह से, मुझे लगता है कि ऐसी योजना आपने और हमने पहली बार देखी है कि कोई व्यक्ति, कोई बच्चा पढ़ा लिखा अपने आप अपने पाँव पे खड़े होके चालीस हज़ार पचास हज़ार रुपया महीने का कमाएगा, तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी योजना है। मैं समझता हूँ इसके इम्पैक्ट को देखते हुए ये भाजपा के लोगों में बौखलाहट हो सकती है। और हमारी बात किया कि रोज़गार देने की बात है, अभी रिसेंटली कम से कम पंद्रह हज़ार ऐसे रोज़गार तैयार बैठे हैं जो जल्दी से बच्चों को मिलने वाले हैं, जिसमें शिक्षा क्षेत्र में बहुत बड़ी भर्तियां होने वाली है, फॉरेस्ट में है, पुलिस में है, हेल्थ महकमे में है। तो ऐसा तकरीबन पंद्रह हज़ार नौकरियां जो है बहुत जल्दी जो है हिमाचल प्रदेश के बच्चों के लिए तैयार बैठी। इनफैक्ट ओबराय ग्रुप का जो होटल है छराबड़ा में, वो हिमाचल सरकार की ज़मीन 100 बीघा, 150 बीघा ज़मीन पे बना हुआ है। और 93 में ये एक एमओयू साइन हुआ था कंपनी और सरकार के बीच कि 40 परसेंट जो इसकी इक्विटी है वो गवर्नमेंट की होगी और 60 परसेंट कंपनी की होगी और वो कंपनी जो है उस होटल को बनाएगी। लेकिन उसके बाद जो परिस्थितियाँ बने, कंपनी ने कभी भी सरकार का शेयर को देने से आनाकानी कर दी और ये अल्टीमेटली ये मामला जो है कोर्ट पे पहुँच गया। हाई कोर्ट के सिंगल बेंच में, उसके बाद माननीय हाई कोर्ट के डबल बेंच में जो फैसला आया, आर्बिट्रेटर ने जो फैसला किया, उसके बाद उस फैसले को चैलेंज किया गया कंपनी द्वारा माननीय हाई कोर्ट में। आर्बिट्रेटर ने जो फैसला किया था वो हिमाचल सरकार के हित में था कि जो है हिमाचल सरकार को इसमें मिलना चाहिए था और कंपनी ने इन इतने सालों में जो है सरकार के शेयर का एक भी पैसा जो है गवर्नमेंट को नहीं मिला था। तो वो आर्बिट्रेटर का फैसला जो है स्टेट गवर्नमेंट के हित में था, उसको चैलेंज किया कंपनी ने हाई कोर्ट में सिंगल बेंच में, उसके बाद डबल बेंच में, वहाँ भी दोनों जगह जो है राज्य सरकार के फेवर में वो फैसला गया। फिर कंपनी ने उसको सुप्रीम कोर्ट में जो है चैलेंज किया, सुप्रीम कोर्ट से भी राज्य सरकार के फेवर में वो फैसला हुआ। अब आई थर्ड स्टेज की उसको एग्जीक्यूशन की बात थी कि उसके एग्जीक्यूशन के लिए ये दोबारा से जो है दोनों स्टेट गवर्नमेंट भी शायद वो कंपनी भी हिमाचल हाई कोर्ट में गए हैं। तो अब ये मामला जो है एग्जीक्यूशन को लेके था और मामला तो साफ है कि ये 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 जो मामला है इसमें पूरी तरह से राज्य सरकार जो है इस केस को जीत चुकी है। अब तो केवल ये है कि सरकार की मंशा है कि हम इसको वापस लेना चाहते हैं। 150 बीघा ज़मीन आप समझे शिमला के अंदर, जिसका कोई पैसा जो है कंपनी से सरकार को नहीं मिल रहा था, ये प्रदेश के लोगों का एक प्रॉपर्टी है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कल अपनी मंशा साफ की है, सरकार की मंशा साफ की है कि हम अपने प्रदेश के हित के और लोगों के हित के लिए इसको वापस लेंगे। जो फैसला माननीय हाई कोर्ट ने किया है, सुप्रीम कोर्ट ने जिसको किया है, उनका सम्मान करते हुए हम इस प्रॉपर्टी को चलाना चाहते हैं और इसको जो है टेक ओवर करना चाहते हैं। तो इसको लेके जो है अगली सुनवाई चौबीस तारीख को रखी गई है, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, सारा काम ये एग्जीक्यूशन को लेके हो रहा है। और ये बात साफ है कि हमारा ये अधिकार है, जहाँ भी राज्य सरकार का अधिकार होगा हर क्षेत्र में उसको लेने के लिए सरकार पूरी तरह से वचनबद्ध है।
नरेश जी, इसी
ये भाजपा का जो हालात हिमाचल प्रदेश में है, वास्तविकता मुझे ये लगती है कि इनका आपस में कुछ वर्चस्व का जंग चल रहा है। वो केवल मात्र मीडिया के ज़रिए और स्टेटमेंट्स के ज़रिए जो है अपनी लीडरशिप को आगे करना चाहते हैं। अगर ये वास्तविकता से इसको देखें तो राजस्थान का चुनाव हो या मध्य प्रदेश का चुनाव हो या कहीं का भी चुनाव हो, वो एक अलग राज्यों के अपने चुनाव है। हिमाचल प्रदेश में जब कांग्रेस की सरकार बनी है, उसमें साफ तौर पे हमने जो लोगों से प्रोमिसेस किए थे गारंटीज़ के तौर पे, उस पे हमारी सरकार पहले दिन से काम शुरू कर रही है। जैसे कि ओपीएस की बात थी तो वो हमारी पहली गारंटी थी, हमने पहली कैबिनेट में उस बात को माना और उसको अप्रूव किया। आज जो है एक सौ एक लाख छत्तीस हज़ार सरकारी कर्मचारियों को पेंशन मिल रही है। क्या भाजपा के लोगों को, नेताओं को नहीं दिख रहा है? नहीं दिख रहा तो जाने लोगों से, पूछे उनसे, सरकारी कर्मचारियों से कि क्या आपको पेंशन मिल रही है? किसी व्यक्ति को पहले सत्रह सौ पेंशन मिलती थी, आज उस व्यक्ति को सैंतीस हज़ार पेंशन मिल रही है। क्या ये काम नहीं किया गया? ये छोटा काम था। क्या आपकी सरकार ने किया? पूरे देश के कर्मचारी जो है नरेंद्र मोदी जी से चाहते थे कि वो इस पर फैसला ले, वो नहीं ले पाए। हमारी सरकार ने और माननीय मुख्यमंत्री जी ने ये देश के अंदर पहला बड़ा फैसला किया कि जो सरकारी कर्मचारियों को ओपीएस बहाल किया। उसके बाद अगली गारंटियों पे हमने पहले से ही काम शुरू किया हुआ है। इन गारंटियों पे होमवर्क हो रहा है, काम हो रहा है, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे बनेगा हर गारंटी पे। आज कल आपने देखा कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने 680 करोड़ रुपए की जो हमने प्रॉमिस की थी कि हम जो है रोज़गार को लेके गारंटी तैयार कर रहे हैं, उस पर काम किया। कल आज उसमें तय हुआ है कि सबसे पहले कि 500 लोगों को ई टैक्सी के परमिट देंगे, वो उसके ज़रिए जो है रोज़गार भी कमाएंगे। और मुख्यमंत्री जी का पूरा एक बात उन्होंने साफ कही है कि मैं ये चाहता हूँ कि हमारे प्रदेश का जो बेरोज़गार युवा है उनको कम से कम अपने आप काम करके, जैसे स्टार्टअप की ये बात की है कि स्टार्टअप है ये 680 करोड़ रुपए का स्टार्टअप योजना का हमने जो है अपने मैनिफेस्टो में बात की थी, जिसके ज़रिए हर अड़सठ क्षेत्र में जो है हम स्टार्टअप करेंगे, जिससे बेरोज़गार युवा साथी अपने आप काम करके जो है अपना रोज़गार पैदा करेगा। उसकी शुरुआत कल की है पहले सेक्टर में कि सो उर, उर, अपनी जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ज़रिए टैक्सीज 500 परमिट हम देंगे, वो जो है सरकार उनको अपने पास हायर करेगी और उस बेरोज़गार युवा को जो है कम से कम चालीस पचास हज़ार रुपया महीने की इनकम होनी चाहिए और उसमें उस वाहन को खरीदने के लिए 50% सब्सिडी भी हमारी सरकार दे रही है। तो ये एक बड़े फैसले हैं, मैं समझता हूँ ऐसे फैसले देश के किसी और राज्य में नहीं हुए। ये सीधे तौर पे एक व्यक्ति अपने आप अपने आप एक रोज़गार पैदा करके उसका पूरा जो है रोज़गार उसका अपने काम करने से निकलेगा। तो इसमें अगले चरण में जो है उसमें भी सोलर ऊर्जा में किस प्रकार की योजना पहले ही बजट में माननीय मुख्यमंत्री जी ने रखी है कि उसमें भी बेरोज़गार युवाओं को इन्वॉल्व करना है कि जिससे वो काम करके उनको सब्सिडी दे के छोटे-छोटे वो सोलर ऊर्जा के प्लांट लगाएंगे, उससे रोज़गार पैदा करेंगे और जो उनको मदद करने के लिए 50% सब्सिडी का जो प्रावधान हमारी सरकार ने रखा, मैं समझता हूँ देश के अंदर कहीं नहीं। ये सारी चीज़ें, इसके अलावा दूध वाली जो योजना थी उस पर काम हो रहा है और बहुत सारी योजनाओं पर काम हो रहा है। तो ये भाजपा की बौखलाहट है कि वो या तो इन चीज़ों को वो समझना नहीं चाहते व या केवल राजनीतिक दृष्टि से जो है वो बयानबाजी कर रहे हैं।
ताज़ा खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।